इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं फाइलम Hemichordata को, जिसका मतलब होता है हाफ Chordates. तो इस फाइलम को समझने के लिए थोड़ा सा हमें पीछे जाना पड़ेगा और थोड़ा सा आगे। तो अभी तक जितने भी फाइलम हमने पढ़े हैं, जैसे फाइलम पोरीफेरा से हमने स्टार्ट किया और हम कहाँ तक पढ़े अभी तक? अभी तक हमने इकाइनोडर्मेटा तक पढ़ा है, ठीक है, इकाइनोडर्मेटा तक पढ़ा है हमने। इसके बीच में जितने भी फाइलम हैं, जैसे हमने फाइलम पोरीफेरा शुरू किया, फिर सिलेंट्रेटा, उसके बाद Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca और फिर आया इकाइनोडर्मेटा। तो जितने भी ये फाइलम हमने आज तक पढ़े हैं अभी तक, ये सब आते हैं Non Chordates की कैटेगरी में, Non Chordates की कैटेगरी में आते हैं। आता तो Hemichordata भी इसी Non Chordates की कैटेगरी में, लेकिन मैं पहले आपको ये बता रहा हूँ कि पहले कहाँ पर आता था ये और अब कहाँ पर आता है। तो जाहिर पहले, पहले जो Hemichordata है इसको कॉर्डेट में रखा गया था, अभी ये Non Chordates में आता है। तो उसी को बताने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे ये पहले किस फाइलम में था और अब कहाँ पर रखा गया है इसको। तो हमने कहा कि अभी तक जितने भी फाइलम हैं हमने पढ़े हैं वो सब Non Chordates की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। और बाकी के जो एनिमल्स हैं वो उनका एक अलग अलग एक फाइलम है जिसको क्या कहते हैं, कॉर्डेटा। एनिमल्स क्या कहलाएंगे, Chordates कहलाएंगे, ठीक है। तो जितने भी इस धरती पे ऑर्गेनिज्म हैं उसका करीबन 90 से 95%, 90 टू 95% Non Chordates हैं और बाकी के बचे हुए जो 5-10% एनिमल्स हैं वो सिर्फ Chordates के हैं। तो जो कॉर्डेट है, कॉर्डेट एक्चुअल में है क्या? तो ऐसे एनिमल जिनके अंदर जिनके अंदर लाइफ की किसी ना किसी स्टेज में नोटोकॉर्ड पाई जाती है। नोटोकॉर्ड का मतलब क्या होता है, दो वर्ड से मिलकर बना है ये आपका। जब नोटो को जब कॉर्डेटा पढ़ाया जाएगा तब आपके पूरा डिटेल में वहाँ पर कराया जाएगा। अभी हमारा फोकस है कि Hemichordata पहले कहाँ पर थे, अब इनको कहाँ रखा गया है। तो नोटोन, नोटोन का मतलब होता है बैक साइड, ठीक है, बैक साइड में जैसे डोर्सल सरफेस होता है। और कोड का मतलब होता है, जो कोड शब्द है कोर्डा, इसका मतलब है नॉर्मल कोड या बोल सकते हैं स्ट्रिंग, ठीक है। तो कोड लाइक स्ट्रक्चर जो कहाँ पर पाया जा रहा है, हमारे एनिमल्स की बैक साइड में, यानी कि डोर्सल साइड पे जो पाया जाता है उसको हम नोटोकॉर्ड कहते हैं। लाइफ की किसी ना किसी स्टेज में ज़रूर पाया जाता है। जैसे इसको अगर आप नॉर्मल सिंपल याद करने की जैसे कंपेयर करके अगर सोचे कि एक्चुअल में क्या होगा, तो हमारे अंदर भी नोटोकॉर्ड होती है हमारे एम्ब्रियोनिक फॉर्म में। जब हमारा बच्चा एक ह्यूमन का जो बेबी होता है एम्ब्रियो की फॉर्म में होता है, तब वहाँ पर नोटोकॉर्ड होती है, लेकिन बाद में ये नोटोकॉर्ड हमारी रीढ़ की हड्डी वर्टिब्रल कॉलम, ठीक है, बैकबोन में ये कन्वर्ट हो जाती है। और आपको पता है बैकबोन कहाँ हमारे डोर्सल साइड में पीछे की तरफ है।
तो यही हमारी क्या है, एक तरह से यही नोटोकोड कन्वर्ट होके वर्टिब्रल कॉलम बनी है। तो ऐसे ही नोटोकोड पाई जाती है नॉर्मल सभी Chordates के अंदर। तो ये जो Chordates हैं इनको हम क्या करते हैं, दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक होते हैं प्रोटोकोर्डेटा, प्रोटोकोर्डेटा प्रोटोकोर्डेटा मतलब ये है लोअर Chordates, लोअर Chordates कहते हैं इनको। और एक होते हैं यू कोर्डेटा, यू कोर्डेटा जिनको हम क्या बोलते हैं, हायर Chordates कहते हैं, हायर Chordates. तो प्रोटोकोर्डेटा ऐसे एनिमल्स हैं, यानी कि ऐसे Chordates जिनके अंदर नोटोकोड नोटोकोड की फॉर्म में ही रहती है। लाइफ की किसी ना किसी स्टेज में, एम्ब्रियो में या एडल्ट में या लार्वा में वो ज़रूर पाई जाएगी, यहाँ पर भी यहाँ पर भी। लेकिन डिफरेंस इतना है लोअर और हायर में कि जो नोटोकोड है, जो प्रोटोकोड है, लोअर Chordates जो होते हैं उनमें नोटोकोड ही रहती है। दूसरी बात, इनमें खोपड़ी बोलते हैं स्कल नहीं पाई जाती, इसलिए ए, ए मतलब नॉट और स्कल जो खोपड़ी है उसको क्या बोलते हैं, क्रैनियम। तो इसलिए क्या होता है, ए क्रैनिएटा, इनको ए क्रैनिएटा भी बोलते हैं और इनको क्या बोलते हैं, क्रैनिएटा कहते हैं। यानी इनके अंदर खोपड़ी पाई जाती है स्कल, और इनके अंदर नहीं पाई जाती। ये, ये क्या करते हैं, इसके अंतर्गत जो प्रोटोकोर्डेटा इसके अंदर तीन सब फाइलम आते हैं। पहला आता है Hemichordata, जिसको हम आज पढ़ना है इसको, ठीक है, Hemichordata, ठीक है। दूसरे आगे जब हम पढ़ेंगे तो उसमें आएगा यूरोकोर्डेटा, यूरोकोर्डेटा, और तीसरा और लास्ट इसके अंदर आता है सिफेलोकोर्डेटा, जिनकी बात हम आगे करेंगे। ये शॉर्ट में लिख दिया सिफेलोकोर्डेटा। ऐसे ही इसके अंदर सिर्फ एक सिंगल ग्रुप आता है, वो बनाता है वर्टिब्रेटा, यानी कि यहाँ पर जो नोटोकोड है, जो you Chordates हैं उनमें वर्टिब्रेटा एक सिंगल आ रहा है ग्रुप ये, यानी कि इस वर्टिब्रेटा में Chordates के अंदर जो नोटोकोड है वो वर्टिब्रल कॉलम रीढ़ की हड्डी में कन्वर्ट हो जाती है। उसको डिटेल में आएगा कोर्डेटा में अगले वाले में, अभी हमें फोकस करना है यहाँ पे। तो देखिए पहले आप जैसे देख रहे हैं तो कोर्डेटा के अंदर ही क्या आ रहे हैं, Hemichordata आ रहे हैं। तो पहले इनको कहाँ रखा गया था, Hemichordata को Chordates के अंदर रखा गया था। लेकिन भाई क्यों रखा गया था, क्योंकि ये मानते थे कि इनके अंदर क्या पाई जा रही है, नोटोकोड पाई जा रही है। लेकिन जब बाद में पता चला कि जिसको हम नोटोकोड समझ रहे थे वो एक्चुअल में नोटोकोड ना होके माउथ कैविटी का एक आउटग्रोथ है, एक उभार है। फिर जब पता लगा तो इसको यहाँ से निकाल के कहाँ रख दिया, इस हेमी आ, क्या नाम, इस इकाइनोडर्मेटा और कोर्डेटा के बीच में एक अलग फाइलम बना के रख दिया। देखो पहले ये सब फाइलम था जिसे दो के साथ में अलग से रखा गया है इनको, पहले ये सब फाइलम था और अभी इसको क्या बना दिया, इसको अलग से यहाँ से निकाला और इकाइनोडर्मेटा के बाद में हम क्या पढ़ते हैं, Hemichordata और फिर कोर्डेटा, तो इन दोनों के बीच में इसको रख दिया।
क्यों रखा गया इसके लिए भी हम सोचते हैं, भाई हमने बताया कि नोटोकोड जिसको मानते थे वो एक्चुअल नोटोकोड नहीं है। तो इसके समझने के लिए हम देखते हैं कि क्या था एक्चुअल में, क्यों समझते थे इसको पहले कोर्डेट। तो इनकी जो बॉडी होती है ना Hemichordata की, इनकी बॉडी तीन पार्ट में डिवाइड रहती है, तीन पार्ट में इनकी बॉडी डिवाइड रहती है, इस तरीके से हमने बोल दिया। कीड़े की तरह होते हैं ये, वोम लाइक, समुद्र में पाए जाते हैं। तो पहला जो पार्ट होता है बॉडी का उसको बोलते हैं प्रोबोसिस, दूसरे को बोलते हैं कॉलर, और तीसरा होता है ट्रंक। ट्रंक। तो यहाँ पर जो प्रोबोसिस है, यहाँ पर इनका क्या होता है, इसके पास में ऐसे माउथ होता है इनका। तो माउथ में जैसे हम बोलते हैं ना कि हमारा माउथ है और हमारा माउथ में से तालवा होता है, पैलेट होता है, जो ऊपर की तरफ जीभ में जो ऊपर तरफ हार्ड पोर्शन है उसको पैलेट या तालवा कहते हैं, ठीक है। अब अगर आप ऐसा मानिए कि अगर ये तालवा ऐसे ऊपर की तरफ हमारे दिमाग की तरफ अगर ऐसे इसकी ग्रोथ कुछ निकल जाए यहाँ से, तो वो कैसा स्ट्रक्चर दिखाई देगा। तो यहाँ से यहाँ से नॉर्मल भाई एलिमेंट्री कैनाल ऐसे नीचे जानी चाहिए इनकी, ऐसे नीचे जाती है ऐसे पूरी एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है। तो यहीं से एक आउट ग्रोथ इस तरीके से ऊपर की तरफ चली जाती है। यहाँ पर ये जो आउट ग्रोथ, माउथ की आउट ग्रोथ इस तरीके से प्रोबोसिस में ऐसे ऊपर चली जाते हैं। इस आउट ग्रोथ को ही पहले नोटोकोड समझा जाता था, और ये पूरी बॉडी में ना हो के सिर्फ बॉडी के अगले पार्ट में है, बॉडी के अगले पार्ट में, इसलिए इनको क्या बोल, बोलते थे कि भाई नोटोकोड है लेकिन थोड़े से पार्ट में है बस, इसलिए इनको पहले हेमी, हेमी मतलब हाफ कोर्डेट, नोटोकोड वाले, आधी कोर्डेट वाले, यानी कि Hemichordata इनको कहा जाता था। लेकिन जब पता लगा कि ये तो भाई नोटोकोड नहीं है, ये तो माउथ की बक्कल कैविटी की एक आउट ग्रोथ है, ठीक है, जिसको क्या कहा गया बाद में, Buccal Diverticulum. इसको क्या नाम दिया गया, Buccal Diverticulum नाम दिया गया। और इसी के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं, और इसको Stomochord, Stomochord भी इसको कहते हैं, ठीक है। स्टोमा मीन्स होता है माउथ, स्टोमा मीन्स माउथ, और कोड मीन्स क्या होगा, स्ट्रिंग, छड़ की तरह। तो ये नोटोकोड नहीं है, ये क्या है, ये एक माउथ कैविटी की एक आउट ग्रोथ है, जिसको बाय मिस्टेक क्या समझ रहे थे पहले, नोटोकोड समझ रहे थे, इसलिए पहले इसको कहाँ रखा गया था, कोर्डेट के अंदर रखा गया था। लेकिन अब क्लियर है कि ये माउथ कैविटी की आउट ग्रोथ के अलावा और कुछ नहीं है, तो वहाँ से निकाल के इसको सब फाइलम Hemichordata से निकाल के अब इसको फाइलम Hemichordata इकाइनोडर्मेटा के बाद में और कोर्डेटा से पहले रखा गया है। यानी कि हम ये भी बोल सकते हैं कि Hemichordata लिंक बनाता है, Hemichordata क्या बनाता है, लिंक बनाता है फाइलम इकाइनोडर्मेटा और कोर्डेटा के बीच में। तो ये था इंट्रोडक्टरी पार्ट इसका। अब देखते हैं इसका एक एक करके, एक जो फीचर्स हम देखते हैं वैसे वो एक एक करके इनके फीचर्स देखते हैं और बड़े आसान तरीके से एक एक फीचर को हम यहाँ समझने की कोशिश करेंगे। तो देखते हैं इनके फीचर्स। तो जैसा हमने पढ़ा उसी तरीके से ये जो फीचर्स हैं ये लिखे गए हैं।
तो पहला जो पॉइंट आ रहा है यहाँ पर, ये एनसीईआरटी ने सीधा सीधा पहले लिखा है कि Hemichordata was earlier considered as a sub phylum of Chordata. जैसे कि अभी हमने समझा कि पहले कोर्डेटा के अंदर आ रहा था और लोअर Chordates के अंदर आ रहा था, क्योंकि हायर कॉर्डेट में सिर्फ क्या आते हैं, वर्टिब्रेट्स, जिसके अंदर हम पांच क्लासेस पढ़ेंगे अपनी नॉर्मल वही, ठीक है। Chordates में आ रहा था पहले, लेकिन अभी इसको कहाँ पर रख दिया गया, एक सेपरेट फाइलम बनाकर नॉन कोर्डेटा के अंदर रख दिया गया है, फाइलम इकाइनोडर्मेटा और कोर्डेटा के बीच में। इसलिए हम बोलते हैं कि Hemichordata क्या करता है, show link between phylum Echinodermata यानी कि Non Chordates एंड Chordates के बीच में लिंक स्थापित करता है, स्टेब्लिश करता है। Small group of worm like, देखिए वोम कीड़े की तरह होते हैं ये, ठीक है, जो कि समुद्र में, ठीक है, जैसे जहाँ पर पानी का लेवल ज़्यादा नहीं, जैसे टाइड्स जहाँ पर आते हैं, रेत वगैरह रहती है जैसे किनारे पर, पानी ज़्यादा गहरा ना नहीं होता, शैलो वाटर होता है, तो वहाँ पर क्या करते हैं कि यू शेप का बिल बनाकर रहते हैं। उसमें इस तरीके का बिल होता है जिसके अंदर ये एनिमल इस तरीके से पड़ा हुआ रहता है यहाँ पर, तो यू शेप का बिल बना के रखता है जिसके अंदर क्या रहते हैं, कई सारी ऐसे भाई ऐसे ओपनिंग है, ये निकलने की ओपनिंग है, और जहाँ पर पिछला हिस्सा होता है वहाँ पर इसकी कास्टिंग रहती है ऐसे, जैसे केचुआ मिट्टी निकाल देता है, इस तरीके से ये पीछे पिछला एरिया पता लग जाता है कि भाई ये पोस्टीरियर ओपनिंग है बिल की और ये एंटीरियर है, ठीक है, इस तरीके से यू शेप का बिल बना के रखता है। तो बायलेटरल सिमेट्री ये देखो वही उसी तरह चलेगा, ट्रिप्लोब्लास्टिक सिलोमेट, सिलोमेट में कैसा एंटेरोसील है, यानी कि गट से इसका सिलोम डेवलप हुआ है। इसके लिए भी एंटेरोसील क्या है, साइजोसील क्या है, इसके लिए आप जो पहला पार्ट है इस वीडियो का, जो लेक्चर फर्स्ट है बेसिक का, वो आप देख सकते हैं, आई बटन में उसका लिंक आ रहा होगा, वहाँ पे देख सकते हैं। Organ system level, organ system level पूरा डेवलप है। उसके बाद बोल रहे हैं कि बॉडी जो है तीन पार्ट में डिवाइड है, जैसे अभी हमने बनाया था तीन पार्ट में डिवाइड है, जैसे कि देखिए ऐसे प्रोबोसिस होता है पहला, दूसरा होता है कॉलर, और तीसरा क्या होता है, तीसरा पार्ट होता है ट्रंक का, ठीक है, इस तरीके से। तो ये कौन सा है, ये प्रोबोसिस है, ये कॉलर है, और यहाँ पर ये ट्रंक है। इस ट्रंक वाले एरिया में क्या रहते हैं, यहाँ पर गिल्स पाए जाते हैं, गिल्स पाए जाते हैं यू शेप के, जिसके द्वारा क्या करता है, ये सांस लेते हैं, और साथ में सीलियरी फीडर होता है, ठीक है, जिससे पानी जो है, पानी के साथ में ये ऐसे पानी सक करता है, तो पानी के साथ में क्या रहता है, फूड भी आ जाता है। बाकी जो यहाँ से पानी आने के बाद में ये गिल्स क्या होते हैं, छेद होते हैं साइड में, तो यहाँ पर ये पानी बाहर निकल जाता है और फूड जो है अंदर चला जाता है एलिमेंट्री कैनाल में, ठीक है ना। तो सीलियरी फीडर होते हैं, तीन पार्ट में बॉडी डिवाइड रहती है। ये अभी हमने देखा था कि नोटोकोड जैसा स्ट्रक्चर, देखो लिखा है नोटोकोड के जैसा स्ट्रक्चर, नोटोकोड तो है ही नहीं क्योंकि अभी हमने देखा था Stomochord या Buccal Diverticulum उसको कहते हैं।
Found in their buccal cavity में पाया जाता है, ओरल कैविटी या माउथ कैविटी में पाया जा रहा है, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, Buccal Diverticulum इसको कहा जा रहा है, या फिर इसको Stomochord कह रहे हैं। Stomo means mouth, chord means क्या हो गया, कोड हो गया, छड़ होगी। इस तरह का स्ट्रक्चर पाया जा रहा है, जो अभी हमने बताया था कि यहाँ पर इस तरीके से पाया जा रहा है, जो कि आउट ग्रोथ देखिए लिखा हुआ है बक्कल कैविटी की, जिस जो कि एक ट्रू नोटोकॉर्ड नहीं है। जो ट्रू नोटोकॉर्ड नहीं है तो इसको कोर्डेटा क्यों माने? पहले बोलते थे नोटोकॉर्ड आधे पोर्शन में Hemichordata, अब तो ये कोर्डेटा है ही नहीं है, तो नॉन कोर्डेटा में आ रहा है। नाम वही रखा गया, इसका पूरा पूरा फीचर चेंज कर दिया। एक्सक्रीशन जो होता है ग्लोमेरुलस या फिर प्रोबोसिस ग्लैंड, जैसे हमारे में किडनी होती है ऐसे इनके अंदर जो ग्लोमेरुलस, ये जो प्रोबोसिस वाला जो एरिया है, यहाँ पर ऐसे नेट की तरह स्ट्रक्चर पाया जाता है जहाँ से इसका ब्लड फिल्टर होता है। तो इसको जैसे हमारी किडनी फिल्टर करती है, ऐसा ऐसा ग्लोमेरुलस करता है फिल्टर इसको। रिप्रोडक्शन सेक्सुअल मेथड से, यानी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जा रहा है। मोस्टली कैसे है, यूनिसेक्सुअल, मेल अलग फीमेल अलग, और फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल यानी कि समुद्री पानी में होता है। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट मतलब कि लार्वा बनेगा, लार्वा बनेगा, और लार्वा को क्या कहते हैं, इनके टॉर्नेरिया लार्वा बोलते हैं, क्योंकि ये मूव करते हुए, ये लार्वा इनका ऐसा होता है कि मूव करते हुए टर्न, ऐसे टर्न करता करता घूमता घूमता ऐसे, ठीक है, रोटेट करता हुआ ये चलता है, इसलिए इसका नाम पड़ा है टॉर्नेरिया लार्वा। एग्जाम्पल इसके याद रखने हैं, Balanoglossus जैसे ये सेम ऐसा है, और एक होता है saccoglossus, ये सब कीड़े के जैसे होते हैं। तो ये जो फाइलम था Hemichordata, ये संबंध एक लिंक स्थापित करता है किसके बीच में, नॉन कॉर्डेट जितने अभी तक हमने पढ़े और आगे जो कॉर्डेट पढ़ेंगे उनके बीच का। तो इस वीडियो में हमने बात की Hemichordata की, और इसके बाद में हमारे जो लेक्चर आएगा उसके, उसमें हम बात करेंगे Chordates की पूरा पूरा, ठीक है। Chordates क्या होते हैं उसमें हम पूरा डिटेल में, अभी तो हमने एक, एक शॉर्ट में हमने बताया, अभी उसमें हम पूरा डिटेल में अच्छे से बात करें Chordates किसको कहते हैं और क्या-क्या इसके अंदर फाइलम और सब फाइलम इसके अंदर आते हैं। Thank you.